Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस video में लेकर आए हैं bihar current affairs का पार्ट टू। अगर आपने पार्ट वन को नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको कल की वीडियो मिल जाएगी, यानी फर्स्ट पार्ट मिल जाएगा। तो इस video को एंड तक देखिए। आज हमने क्वेश्चंस को बढ़ा दिया है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो एंड तक video के साथ बने रहिए और video अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं, पहला प्रश्न क्या बनता है कि विहान ऐप को लॉन्च किया किसने? विहान ऐप को लॉन्च किया गया बिहार के सरकार के द्वारा। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है कि विहान जो है इसका फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पे देखिए वी आई का मतलब बिहार, एच का मतलब होता है हॉर्टिकल्चर और ए से एग्रीकल्चर, एन से न्यूट्रल। तो ये सभी चीज़ याद रखेंगे, विहान का मतलब क्या होता है और ये बिहार के सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया। सेकेंड प्रश्न है कि हाल ही में बिहार में कहाँ पर आयुर्वेद महोत्सव मनाया गया? तो हाल ही में आयुर्वेद महोत्सव मनाया गया था आपका नालंदा में। अगर शहर की बात करें तो नालंदा के राजगीर में ये मनाया गया था, इसे याद रखेंगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट बनता है कि जीआई टैग प्राप्त बिहार मखाना का नाम बदल करके क्या रखा गया? तो बिहार मखाना का हाल ही में नाम बदल करके इसके मिथिला मखाना कर दिया गया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है, इसे याद रखिएगा। बिहार यूनिसेफ की हेड यानी एक दिन की हेड बनने वाली वो आठ वर्षीय जो बालिका है वो कौन है, उसका नाम क्या है? तो आद्या कुमारी, ये याद रखिएगा, आद्या कुमारी आठ वर्षीय बालिका है जो कि यूनिसेफ की यानी बिहार यूनिसेफ की एक दिन की हेड बनी थी। और उसी तरह से अनुष्का की याद रखिएगा, अनुष्का इक्कीस वर्ष की इक्कीस वर्षीय सरपंच है जो कि शिवहर जिले के कुशहर पंचायत से ये सबसे कम उम्र की बनी हुई है आ, सरपंच, इक्कीस वर्ष के, राइट। आगे बढ़ते हैं, किस जिले के बालूशाही को जीआई टैग के देने की घोषणा हाल ही में की गई है? तो बालूशाही की बात करते हैं तो यहाँ पे सीतामढ़ी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, हम सीतामढ़ी को टिक करेंगे बालूशाही, राइट। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि भारत का पहला चावल का साइलो गोदाम कहाँ बनेगा? तो डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा कि बिहार या फिर भारत का भारत का पहला ये कह सकते हैं जो कि बिहार में बन रहा है, तो भारत का पहला चावल साइलो का है। तो साइलो देखिए गोदाम का मतलब क्या होता है कि ये बहुत बड़ा एक गोदाम होता है जिसमें अनाज को रखा जाता है, अनाज के भंडारण के रूप में हम जानते हैं। तो ये आपका बन रहा है बक्सर और कैमूर दो जगहों पर। तो ऑप्शन ई रहेगा, वहाँ पे आपसे ये प्रश्न रहेगा कि भारत का पहला या फिर बिहार का पहला कह सकता है, bpsc exams में डेफिनेटली ये क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस है कि बिहार का पहला साइलो गोदाम कहाँ बन रहा है। तो ऑप्शन में आपका बिहार कैमूर भी रहेगा, तो ऑप्शन हम ई को टिक करेंगे, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इस गोदाम की खासियत देखिए कि इस गोदाम की जो क्षमता है वो चावल के लिए बारह हज़ार पाँच सौ मीट्रिक टन, जबकि गेहूं के लिए सैंतीस हज़ार पाँच सौ मीट्रिक टन रखा गया, ठीक है। भारत का पहला भी बिहार में हम कह सकेंगे, या फिर अगर आपसे पूछे बिहार में कहाँ पर, तो बक्सर और कैमूर, ये दो चीज़ याद रखना। भारत का पहला इंस्टीट्यूट जहां इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी में भी होगी, ये पहला बिहार का, भारत का पहला ऐसा इंस्टीट्यूट कह सकते हैं कि एनआईटी पटना जो है ऐसा घोषणा किया है कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी में की जाएगी, तो ये ध्यान रखना है। बिहार में परिवार नियोजन जो दिवस है वो हर महीने की किस तारीख को मनाने की हाल ही में घोषणा की गई है? तो प्रत्येक महीने की 21 तारीख को परिवार नियोजन दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई है बिहार के गवर्नमेंट के द्वारा, ये याद रखना, ठीक है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार दूसरा रोपवे यानी बिहार का दूसरा जो रोपवे है उसको मंडार पहाड़ियों में उद्घाटन किया। तो ये आपसे पूछा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा मंडार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है, किस जिले में पड़ता है, तो ये बांका में पड़ता है, ठीक है, बांका में पड़ता है। और आपको पता होगा पहला जो रोपवे था वो क्या है, पहला रोपवे राजगीर में स्थापित किया गया था और हाल ही में आपका मंडार पहाड़ियों में दूसरा रोपवे स्टार्ट किया गया बांका जिले में, मंडार पहाड़ियाँ बांका जिले में, ठीक है। और बांका जिले में एक और बांध देखिए बन रहा है, मैंने यहाँ पे लिख रखा है बांध, वो आपका उड़ीनी बांध है, उड़ीनी बांध, उड़ीनी या फिर उड़ीनी, इस तरह से याद रखिएगा। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल कौन बने हैं? बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल कौन बने हैं? तो रचित राज बने थे, ठीक है, ट्रांसजेंडर कांस्टेबल रचित राज बने थे, जिनका हाल ही में जो कि इनकी एक्सीडेंट में मृत्यु भी हो गई है, तो रचित राज ये याद रखना, क्लियर। नेक्स्ट प्रश्न, food safety index, food safety index 2021-22 में जो किसके द्वारा जारी किया था? फसाई के द्वारा ये जारी किया जाता है। सूचकांक में बिहार का स्थान क्या है? बिहार का स्थान बीसवां मिला था, बिहार का स्थान बीसवां। गुजरात इसमें टॉप पे रहा छोटे राज्यों में, जो कि छोटे राज्यों में गोवा टॉप पे, और यूटी में बात करें यूनियन टेरिटरीज केंद्र शासित प्रदेशों में, तो जम्मू कश्मीर टॉप पे था। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि एक्स्ट्रा आपको याद रखना है। फूड सेफ्टी इंडेक्स में बिहार की रैंकिंग कितनी है? बीसवां स्थान बिहार को मिला। बिहार का पहला नगर वन जिसे ब्रह्मवन नाम दिया गया, ब्रह्मवन या फिर ब्रह्म ब्रह्मावन कह सकते हैं, तो ब्रह्मवन नाम दिया गया, यह किस जिले में बना हुआ है? बिहार का पहला नगर वन जिसे ब्रह्मवन नाम दिया गया, यह किस जिले में बना हुआ है? तो ये गया जिले में बना हुआ है, गया जिले में, ठीक है। गया जिले में एक और चीज़ ध्यान रहेगा, एक डैम बन रहा है जिसका नाम रखा गया है रबर डैम। रबर डैम ये गया में बन रहा है, ठीक है। विष्णु जो पद मंदिर है उसी के आसपास में ये बनाया जा रहा है, इसे आपको याद रखना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार का सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल कहाँ पर बन रहा है? कार्गो टर्मिनल कहाँ पर बन रहा है? बिहार का सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल बन रहा है सारण में, सारण जिले में, ये याद रखेंगे। अगला points, the dream of revolution biography of Jayaprakash Narayan किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक हाल ही में लिखी गई है बिमल और सुजाता प्रसाद के द्वारा, बिमल और सुजाता प्रसाद के द्वारा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसे याद रखिएगा। The dream of revolution और बायोग्राफी ऑफ जेपी, ठीक है, जयप्रकाश नारायण। बिहार का पहला जिला जिसके सभी पंचायत में पुस्तकालय बनी है, बन गई है, वो बिहार का पहला ऐसा जिला कौन सा है जहां पर उसकी सभी पंचायतों में पुस्तकालय बन चुकी हैं? तो ये आपका पूर्णिया होगा। और आपको पता होगा कि पूर्णिया जो है वो पुरुष साक्षरता में सबसे नीचे है, पुरुष साक्षरता में सबसे कम है, तो ये आपको याद रखना है, राइट।
आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में आईआरसीटीसी द्वारा रामायण सर्किट जो ट्रेन है बिहार के कौन से शहर इसमें शामिल किया जा चुका है? बिहार का कौन सा शहर इसमें शामिल किया जा चुका है? आईआरसीटीसी आईआरसीटीसी द्वारा जो चलाया जाता है रामायण सर्किट ट्रेन, इसमें बिहार का हाल ही में सीतामढ़ी शामिल किया जा चुका है। ऊपर में सीतामढ़ी से संबंधित हमने एक जीआई टैग देखा था जो क्या था, बालूशाही, ठीक है, बालूशाही को जीआई टैग देने की घोषणा की गई है सीतामढ़ी में ही, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न क्या बनता है कि चक बिहार सॉफ्टवेयर को किस आईआईटी ने बनाया? यानी कि चक बिहार सॉफ्टवेयर के निर्माण के लिए बिहार ने किसके साथ समझौता किया? तो रुड़की जो आईआईटी रुड़की है उसके साथ समझौता किया, तो चक बिहार सॉफ्टवेयर को बनाया गया रुड़की के द्वारा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला एकदम वीवीआई प्रश्न, इसे याद रखेंगे, राइट। बिहार में देश का पहला शिल्पकला म्यूजियम कहाँ बनेगा? बिहार का पहला शिल्पकला म्यूजियम कहाँ पर बनेगा? पटना में बनेगा, पटना में, ठीक है, पटना में, ये ध्यान रखेंगे। बिहार का पहला या फिर बिहार में देश का पहला ये हो जाता है, देश का पहला शिल्पकला म्यूजियम पटना में बनेगा। बिहार का पहला हेलीपोर्ट कहाँ पर बनेगा? बिहार का पहला हेलीपोर्ट बनेगा बोध गया में, ठीक है, बोध गया में। और ये उड़ान योजना के तहत बनाए जाने की घोषणा की गई है, तो इसे आपको याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला प्रश्न है कि किसे मिथिला भाषा में यानी मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? किसे मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो जगदीश प्रसाद मंडल, जगदीश प्रसाद मंडल यहाँ पे करेक्ट होगा। और ये किस जिले से संबंध रखते हैं? मधुबनी जिले से। और इनको ये जो साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला मैथिली भाषा में, इनके किस उपन्यास के लिए मिला? तो पंगु के लिए मिला। ये भी इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो ऑप्शन ई की बात अगर हम करें तो वहाँ पे ये ये सभी जो इस टाइप के प्रश्न होते हैं जहाँ पे एक से दो तीन क्वेश्चंस बनते हैं वो आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। मधुबनी जिले से संबंध रखते हैं जगदीश प्रसाद मंडल और इनके पंगु उपन्यास के लिए इनको मैथिली भाषा में, ये भाषा याद रखिएगा कि मैथिली भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। आगे बढ़ते हैं कि बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा? कब तक? तो ये 2030 तक रखा गया। 2030 तक बिहार सरकार द्वारा विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया। बिहार बजट 22-23 के अनुसार कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? तो छः शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा, ये याद रखिएगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि सात औद्योगिक पार्क की स्थापना की भी बात की गई है बिहार बजट 2022-23 में, ठीक है। और ये कितने सूत्रों पर आधारित है? तो छः सूत्रों पर आधारित है, ये भी आपको याद रखना है। और आज की इस वीडियो में, यानी आज मैंने वीडियो जो बनाया था मॉर्निंग में, वहाँ पे बिहार बजट से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट डाटा है वो मैंने आपको कवर कराया। अगर आपने उसको नहीं देखा तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जाकर के उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। और बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको याद कराने की भी कोशिश की है। करीब आपको पच्चीस पच्चीस मिनट की वीडियो में बिहार बजट अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा, तो जाकर के उस वीडियो को ज़रूर देखिए।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार बिहार में बिहार का स्थान कौन सा है? तो बिहार का स्थान 25वां हो जाता है, इसे याद रहेगा, 25वां स्थान बिहार को मिला है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना के तहत वर्ष 2022 में किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? तो बूढ़ी गंडक के साथ साथ बागमती को जोड़ा जाएगा, बूढ़ी गंडक के साथ साथ बागमती को जोड़ा जाएगा, ये चीज़ याद रखना है। अच्छा, एक प्रश्न और यहाँ पे मैंने लिख रखा है, देखिए कि बिहार में मनरेगा कार्यों में महिलाओं की भागीदारी कितनी हो गई है? बिहार में मनरेगा कार्यों में महिलाओं की भागीदारी हो गई है चौवन प्रतिशत, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रहेगा, चौवन प्रतिशत। स्वच्छता ऐप एक लॉन्च किया गया किसके द्वारा? तो पटना नगर निगम के द्वारा। डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा किस नगर निगम के द्वारा ये स्वच्छता ऐप को लॉन्च किया गया, तो पटना नगर निगम के द्वारा लॉन्च किया गया। किसके लिए? तो निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए। ये भी पूछा जा सकता है कि इसका संबंध किससे है, स्वच्छता ऐप, तो डेफिनेटली काफ़ी लोग जो कहेंगे वो स्वच्छता के संबंध में इसका राइट आंसर करेंगे, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि ये किसके संदर्भ में निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए स्वच्छता ऐप को लॉन्च किया गया पटना नगर निगम के द्वारा, राइट। अगला प्रश्न हमारा बनता है कि सारा भाई हॉनरेरी अवार्ड 2021 किसे मिला है? तो जो सुपर थर्टी के संस्थापक हैं आनंद कुमार सर, उनको ये दिया गया, जो कि आपका सारा भाई हॉनरेरी अवार्ड। ये चीज़ आपको ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न ये बन जाता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। मंजूषा चित्रकला को जीआई टैग मिला है किस शहर में? तो मंजूषा चित्रकला को, मंजूषा चित्रकला को भागलपुर में ये जीआई टैग दिया गया। देखिए बिहार का पहला ऐसा जो जिला है ये भागलपुर, जहाँ पे चार चीज़ों को जीआई टैग मिला है। सबसे ज़्यादा जीआई टैग प्राप्त करने वाला ये आपका जिला बन चुका है भागलपुर, जिसमें पहला आपका भागलपुरी सिल्क होता है, जरदालू आम, कतरनी चावल, और यहाँ पे आप देख रहे हैं मंजूषा चित्रकला, यानी ये चौथा आपका हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रहेगा। भागलपुर को सिल्क सिटी के रूप में भी हम लोग जानते हैं, भागलपुरी सिल्क को यहाँ पे जीआई टैग मिला हुआ है। आगे बढ़ते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय पैरा तैराक शम्स आलम, शम्स आलम का चयन national best sports person of award के रूप में किया गया था, यानी कि national best sports person award के रूप में किया गया था शम्स आलम का। तो इनका संबंध किस जिले से? इनका संबंध हो जाता है मधुबनी जिले से। किस जिले से? मधुबनी जिले से, ये याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल बनता है कि राजधानी पटना में किसके द्वारा क्राफ्ट्स बाजार का शुभारंभ किया गया? राजधानी पटना में किसके द्वारा क्राफ्ट्स बाजार का शुभारंभ किया गया? तो शहनाज हुसैन के द्वारा। शहनाज हुसैन कौन है? तो वर्तमान में उद्योग मंत्री हैं, इनके द्वारा ये लॉन्च किया गया क्राफ्ट्स बाजार शहनाज हुसैन के द्वारा, ठीक है। और यहाँ पे दो क्वेश्चंस और बन सकता है कि भारत का पहला प्लास्टिक से पेट्रोल डीजल बनाने का जो प्लांट लगा है वो कहाँ पे लगा? तो बिहार में लगा, बिहार में लगा। और कल हमने देखा था कि इथेनॉल प्लांट कहाँ पे लगा? पूर्णिया में लगा है, वो भी याद रखिएगा। खगड़िया में मालपा घाट और रोहियार के बीच किस नदी पर बन रहे सेतु का निर्माण कार्य शुरू हो गया? तो ये ध्यान रहेगा कि खगड़िया में मालपा घाट और रोहियार के बीच ये आपका कौन सा पुल है, किस नदी पर, सॉरी, तो बागमती नदी पर मीटर लंबा ये पुल बनाया जा रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस जिले में गहरी डैम, किस जिले में गहरी डैम को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो ये डायरेक्ट पूछा जाएगा कि गहरी डैम हाल ही में चर्चा में है, वो किस जिले में है? तो जमुई जिले में पड़ता है। किस नदी पर? क्यूल नदी पर इसको बनाया जा रहा है, क्यूल नदी पर, राइट। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा। आगे देखिए, बिहार के वाल्मीकि नगर में किस वर्ष तक अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर बनकर तैयार हो जाएगा? बिहार के वाल्मीकि नगर में किस वर्ष तक अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर बनकर के तैयार हो जाएगा? तो 2023 तक बनकर के ये तैयार हो जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि कहाँ पर G plus five, G plus five court भवन का उद्घाटन हाल ही में किया गया? कोर्ट भवन का हाल ही में उद्घाटन किया गया कहाँ पर? तो गोपालगंज में। गोपालगंज सबसे अधिक जो कि आपका लिंगानुपात वाला जिला है, ये याद रखेंगे। बिहार का लिंगानुपात कितना होता है? 918, 918, जबकि शिशु लिंगानुपात कितना होता है? तीन नौ सौ पैंतीस। शिशु लिंगानुपात 935 और शिशु लिंगानुपात में सबसे टॉप पे कौन है? तो सबसे टॉप पे आपका हो जाता है कौन? किशनगंज। ठीक है, किशनगंज, ये याद रखिएगा किशनगंज। और यहाँ पे देखिए, हाल ही में जारी की गई सात निश्चय योजना की वार्षिक रैंकिंग में राज्य का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो प्रथम स्थान पर है सुपौल, प्रथम स्थान पर सुपौल। सेकंड नंबर मुजफ्फरपुर का है, थर्ड नंबर आपका किशनगंज और फोर्थ नंबर लखीसराय। तो ये क्रम भी आपको याद रखना है तो रख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इस तरह से भी मैच करने को मिल सके। तो सुपौल फर्स्ट नंबर पे, मुजफ्फरपुर सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे किशनगंज, फोर्थ आपका लखीसराय। चलिए उसके बाद आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद शिक्षा पुरस्कार 2021 के लिए चयनित डॉक्टर शंकरनाथ झा का संबंध किस राज्य, सॉरी किस जिले से है? शंकर झा का संबंध किस जिले से है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद शिक्षा पुरस्कार 2021 के लिए चयनित हुए हैं शंकरनाथ झा, इनका संबंध जमुई से हो जाता है, जमुई से। और ये आपका देखिए जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, प्रत्येक वर्ष हम लोग इनको शिक्षा, शिक, आ, क्या कहते हैं, शिक्षा दिवस, ठीक है, शिक्षा दिवस के रूप में भारत में और बिहार दोनों मनाया जाता है। ग्यारह नवंबर को बिहार और भारत में शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और कुछ इंपॉर्टेंट जो आपके अगर जानकारी हो इस सभी क्वेश्चंस के रिगार्डिंग तो आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.